Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग एक नया प्लेलिस्ट स्टार्ट कर रहे हैं। Not exactly a playlist, but since इस टॉपिक पे बहुत सारे वीडियोस बनेंगे तो I am calling it a playlist. The name of the topic is XGBoost. I guess आपने नाम तो सुना ही होगा। बहुत ही फेमस Machine Learning लाइब्रेरी है uh, जो आज की डेट में प्रोबेबली हर कैगल कंपटीशन में यूज़ होती है और इंडस्ट्री में भी जब प्रोजेक्ट्स होते हैं वहाँ पर XGBoost काफ़ी यूज़ होता है। तो अभी तक अनफॉर्चुनेटली इस चैनल पे मैंने सही से XGBoost को कवर नहीं किया था, तो अब what I am going to do is बहुत डिटेल में I am going to cover XGBoost in multiple videos. आज की वीडियो के बारे में बात करते हैं। आज का जो वीडियो है it is going to be about the introduction of XGBoost. हालांकि वीडियो का लेंथ देख के आपको लगेगा कि यार एक घंटे का इंट्रोडक्शन कैसा हो सकता है। तो एक्चुअली मैंने क्या किया है, मैंने XGBoost का जो ओरिजिनल पेपर था uh, तो मैंने उसको काफ़ी डिटेल में स्टडी किया है इस वीडियो को बनाने के प्रोसेस में, और वहाँ पे जो ऑथर्स ने सारी बातें कही हैं मैंने उसको सिंप्लीफाई करके इस एक वीडियो में डालने की कोशिश की है। XGBoost के बारे में अगर मैं आपको बताऊं, बहुत ही ज़्यादा चीज़ें हैं XGBoost library के अंदर, and that is why as a beginner आपको कभी-कभी ओवरवेलमिंग फील होगा कि यार क्या-क्या सीखना है। तो मैं आपको गारंटी देता हूँ, अगर आप आज का वीडियो पूरा देख लेते हो तो आपको वो ओवरवेलमिंग जो फीलिंग है वो नहीं आएगी, बिकॉज आपको एक बहुत अच्छा ओवरव्यू मिल जाएगा कि अच्छा XGBoost में ये सारी चीज़ें होती हैं और हमें इस ऑर्डर में पढ़ना है। तो दैट इज़ वाई इंट्रोडक्शन वाला जो वीडियो है थोड़ा बड़ा बन गया, but I am pretty sure अगर आप पूरा देखोगे तो काफ़ी नॉलेज आप लेके जाओगे, ठीक है। तो या with that let's start the video. So XGBoost को अच्छे से समझने के लिए हमें एक बार पहले थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा और Machine Learning के बारे में बात करनी पड़ेगी। तो Machine Learning जब आप पढ़ने जाओगे ना, तो Machine Learning का जो सबसे पहला डेफिनेशन आपको पढ़ाया जाएगा वो होता है कि machine learning is a technique where you learn from data. So machine learning में आप क्या करते हो, आपके पास डेटा सेट्स होते हैं, आप उनके ऊपर कुछ एल्गोरिदम्स को अप्लाई करते हो, वो एल्गोरिदम्स आपके डेटा के अंदर के पैटर्न्स को सीखते हैं और फिर प्रिडिक्शन करते हैं। यही होता है Machine Learning मोस्टली। अब अगर आप बात करो कि एल्गोरिदम्स क्या हैं, तो शायद आपको पता होगा Machine Learning में बहुत सारे एल्गोरिदम्स हैं। Linear regression, logistic regression, naive Bayes, K N N, S V M, बहुत सारे एल्गोरिदम्स हैं। तो जब मैं Machine Learning पढ़ना स्टार्ट कर रहा था तो मेरे दिमाग में एक बहुत ऑब्वियस सा कंफ्यूजन आया कि इतने सारे एल्गोरिदम्स क्यों होते हैं, कोई एक सिंगल algorithm सारे तरह की प्रॉब्लम्स के ऊपर क्यों नहीं अप्लाई हो सकता।
तो देन आई रियलाइज ऑब्वियसली और पढ़ने के बाद कि एल्गोरिदम्स जो होते हैं ना वो डेटा स्पेसिफिक या फिर सिनेरियो स्पेसिफिक होते हैं। सो अगर आप बहुत शुरू की बात करो, लेट्स से आप सेवेंटीज एंड एटीज का बात करो, तो इस टाइम पे जो एल्गोरिदम्स डेवलप हुए, ठीक है, अब आई डोंट रिमेंबर कौन से वो एग्जैक्ट एल्गोरिदम्स थे, let's say naive Bayes and all, ये सब जो एल्गोरिदम्स डेवलप हुए, इन सारे एल्गोरिदम्स में अच्छी बात ये थी कि ये लोग Machine Learning यूज करके प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते थे, बट एक मेजर डिसएडवांटेज ये था इन एल्गोरिदम्स का कि ये लोग बहुत ही स्पेसिफिक टाइप के डेटा के ऊपर ही अच्छा परफॉर्म करते थे। जैसे कि अगर आप लीनियर रिग्रेशन की बात करो तो लीनियर रिग्रेशन बहुत स्पेसिफिकली स्पीकिंग लीनियर डेटा के ऊपर अच्छा काम करता है, ठीक है। अगर आप बात करो लेट्स से नाइव बेस के ऊपर, तो नाइव बेस बहुत लिमिटेड टाइप का डेटा जैसे कि टेक्सचुअल डेटा के ऊपर बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। तो सेवेंटीज एटीज वाले जो एल्गोरिदम्स थे उनमें मोस्टली ये ड्रॉबैक था कि बहुत जनरल नहीं थे, बहुत स्पेशलाइज्ड डेटा पे काम करते थे। उसके बाद आया नाइंटीज। नाइंटीज में क्या हुआ कि ऐसे एल्गोरिदम्स बनने लग गए जो नॉट ओनली ज्यादा पावरफुल थे परफॉर्मेंस वाइज बट ऑल्सो ज्यादा जनरल थे, मतलब अलग-अलग टाइप के डेटा पे अप्लाई हो सकते थे। तो नाइंटीज में जो तीन मेजर एल्गोरिदम्स निकल के आए हैं वो हैं random forest, SVM and gradient boosting. इन तीनों एल्गोरिदम्स की खासियत क्या है कि ये बहुत पावरफुल है, लाइक इनके रिजल्ट्स जो परफॉर्मेंस है वो हमेशा अच्छा आता है, और साथ ही साथ ये अलग-अलग टाइप्स के डेटा के ऊपर भी काम करते हैं, ठीक है। बट अगर आप बात करो इनके डिसएडवांटेजेस की, तो इनके अंदर भी कुछ डिसएडवांटेजेस थे। जैसे कि पहला डिसएडवांटेज ये था कि ये एल्गोरिदम्स अभी तक भी ओवरफिटिंग टाइप की प्रॉब्लम से स्ट्रगल कर रहे थे, और दूसरा स्केलेबिलिटी का प्रॉब्लम था, ठीक है। स्केलेबिलिटी का प्रॉब्लम होने का मतलब कि जैसे जैसे टू थाउजेंड्स के अराउंड डेटा बढ़ने लगा, इंटरनेट आ गया, डेटा बहुत तेजी से बढ़ने लगा, तो डेटा सेट्स का साइज भी बढ़ने लगा, और जैसे जैसे डेटा सेट्स का साइज बढ़ने लगा तो ये एल्गोरिदम्स उतना इफेक्टिव नहीं रहे बड़े डेटा सेट्स के ऊपर। तो इन शॉर्ट परफॉर्मेंस की प्रॉब्लम थी, performance in the sense metrics पे रिजल्ट कितने आ रहे हैं, कैसे आ रहे हैं, और स्पीड की प्रॉब्लम थी कि बड़े डेटा सेट के ऊपर स्लो थे। इन्हीं दो प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए आया XGBoost इन 2014। बहुत ही रीसेंट है, बट XGBoost जब से आया है it has become the best machine learning algorithm out there, जो अलग-अलग टाइप के डेटा के ऊपर, कितने भी बड़े डेटा के ऊपर अच्छा परफॉर्मेंस देता है, ठीक है। अब मजे की बात यह है कि XGBoost is not an algorithm. बहुत लोगों को ये लगता है कि XGBoost एक algorithm है। नहीं, XGBoost एक algorithm नहीं है। XGBoost actually एक लाइब्रेरी है जो बना हुआ है already existing gradient boosting algorithm के ऊपर। तो in short, there was this guy, his name is Tianqi Chen, he is just 35 years old. He saw कि ग्रेडियंट बूस्टिंग में बहुत पोटेंशियल है। अगर हम ग्रेडियंट बूस्टिंग को पकड़ें और इसके ऊपर थोड़े इंप्रूवमेंट्स करें, improvements both in terms of performance and speed, तो it can become something very powerful. And that is what XGBoost is. XGBoost is basically gradient boosting को उठाना और उसके ऊपर बहुत तरह के ऑप्टिमाइजेशंस लगाना, so that it becomes a super powerful machine learning algorithm. So nutshell में XGBoost दो चीजों को मर्ज करके बना है, Machine Learning जो उसने ग्रेडियंट बूस्टिंग से उठाया और बहुत सारे Software Engineering के कॉन्सेप्ट्स जो हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, और इन दोनों को मिला दिया, and then we have a very powerful library which can be used to a lot of scenarios, lot of data sets, and it will mostly give you great performance at a very high speed. ठीक है, तो अब हमारा काम इस वीडियो में क्या है कि हम लोग थोड़ा सा समझेंगे कि पूरी हिस्ट्री कैसी रही है, uh, at least in terms of developing XGBoost, uh, क्या इंप्रूवमेंट्स किए गए both in terms of performance and speed, और एक ओवरऑल हम लोग ओवरव्यू लेंगे XGBoost का, बिकॉज, uh, बहुत ह्यूज है XGBoost, बहुत सारी चीजें हैं इसके अंदर, तो आपके पास एक ओवरव्यू होना जरूरी है, तभी आप इसको सही तरीके से कवर कर पाओगे। अब किसी भी चीज का ओवरव्यू लेने के लिए उसका हिस्ट्री समझना जरूरी होता है, तो एक काम करते हैं, XGBoost का हिस्ट्री थोड़ा सा समझते हैं। मैं XGBoost की पूरी हिस्ट्री को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूँ। सबसे पहला पार्ट होगा अर्ली डेज, जब XGBoost बना, जो कि 2014 है। उसके बाद अगला स्टेज को I would, I would name Kaggle पे बवाल। <laughs> क्यों, मैं आपको बताता हूँ। Uh, this was around 2016। And उसके बाद एक थर्ड स्टेज आया है which is open source days, ये 2016 के बाद से, ठीक है। तो सबसे पहले एक बार हम लोग बात करेंगे कि जो क्रिएटर हैं XGBoost के, उन्होंने ग्रेडियंट बूस्टिंग algorithm को ही क्यों चुना। ये क्वेश्चन मेरे मन में आया था कि XGBoost उस टाइम पे और भी बहुत सारे पॉपुलर एल्गोरिदम्स थे Machine Learning के। व्हाट वाज द रीजन कि टियांकी चेन को लगा कि gradient boosting is the right candidate to create XGBoost। तो मैं थोड़ी तारीफें कर रहा हूँ ग्रेडियंट बूस्टिंग की। ऑब्वियसली अजम्पशन ये है कि आपको ग्रेडियंट बूस्टिंग के बारे में पता है, अगर नहीं पता है तो फिर आपको पढ़ना पड़ेगा। But there were certain factors जो ग्रेडियंट बूस्टिंग को एक बहुत पावरफुल और केपेबल कैंडिडेट बनाते हैं। उनमें से सबसे पहला है फ्लेक्सिबिलिटी। अगर आपने थोड़ा भी पढ़ा होगा, ग्रेडियंट बूस्टिंग के बारे में, तो आपको सबसे पहले ये पता होगा कि आप ग्रेडियंट बूस्टिंग में कोई भी लॉस फंक्शन यूज कर सकते हो, unlike other machine learning algorithms जहां पर बहुत स्पेसिफिक इक्का दुक्का लॉस फंक्शंस पे ही काम होता है। ग्रेडियंट बूस्टिंग इस तरीके से बना हुआ है कि वो कोई भी लॉस फंक्शन अगर वो डिफरेंशिएबल है उसके ऊपर काम कर सकता है। अब इससे क्या फायदा है कि आप बहुत अलग-अलग टाइप की प्रॉब्लम्स के ऊपर काम कर सकते हो। आप रिग्रेशन प्रॉब्लम के ऊपर काम कर सकते हो, आप क्लासिफिकेशन के ऊपर काम कर सकते हो, आप इवन रैंकिंग प्रॉब्लम के ऊपर भी काम कर सकते हो। इनफैक्ट आप चाहो तो अपने खुद के कस्टम डिफाइंड प्रॉब्लम्स के ऊपर भी काम कर सकते हो। This was reason number one. Reason number two was performance. शायद आपको पता होगा most of the data sets जिसके ऊपर आप ग्रेडियंट बूस्टिंग अप्लाई करोगे वो अच्छा ही रिजल्ट आपको देगा, ठीक है। अगला पॉइंट है इट इज क्वाइट रोबस्ट। मतलब अगर आप सही से रेगुलराइजेशन अप्लाई करते हो तो फिर इसके जो रिजल्ट्स आते हैं वो बहुत रोबस्ट रहते हैं। आ, तो this is one more thing. And lastly आपका कैगल में ऑलरेडी ग्रेडियंट बूस्टिंग कई लोग यूज कर रहे थे टू विन डिफरेंट कॉम्पिटिशन्स। तो ये सारी चीजों को देखने और समझने के बाद, ऑल्सो रोबस्टनेस में एक और फीचर होगा, uh, कि इंटरनली मिसिंग वैल्यूज को बहुत आराम से हैंडल कर लेता है। तो इस तरह के और बहुत, बहुत, बहुत सारे छोटे-छोटे फीचर्स ग्रेडियंट बूस्टिंग में है। तो ये सारे फैक्टर्स को देखने के बाद टियांकी चेन को लगा कि नहीं यार, ग्रेडियंट बूस्टिंग में कुछ तो बात है कि वो इतनी सारी चीजें सही से कर रहा है। द ओनली प्रॉब्लम वाज कि थोड़ा सा परफॉर्मेंस और अगर इंप्रूव हो जाए और बड़े डेटा सेट्स के ऊपर भी अगर ये काम करने लग जाए तब तो ये किकैस algorithm बन जाएगा। And that was the thought process in Tianqi Chen's brain, and that's when he decided कि यार हम लोग ग्रेडियंट बूस्टिंग को उठाएँगे और उसके ऊपर ऑप्टिमाइजेशंस लगाएँगे और XGBoost को बनाएँगे। तो in 2014 he published a paper XGBoost a highly scalable machine learning algorithm, इस तरह का एक पेपर है, मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगा, you should definitely go through it. वहाँ पे बताया गया है कि क्या-क्या इंप्रूवमेंट्स हैं, वो हम लोग इस वीडियो में भी कवर करेंगे, बट पेपर्स पढ़ना एक अच्छी आदत है। तो जब एक बार बन गया XGBoost, तो उसके बाद क्या किया टियांकी चेन ने, उसका परफॉर्मेंस मेजर करने के लिए, समझने के लिए कैगल पे जो कॉम्पिटिशन्स होते हैं उसमें उन्होंने पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया। He himself participated in a competition called Higgs boson, this is the name of the competition. ये पार्टिकल फिजिक्स से रिलेटेड एक कंपटीशन है। अगर आप कैगल पे जाओगे तो अभी भी आपको इसका पेज मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको Machine Learning लगा के कुछ पार्टिकल्स को आइडेंटिफाई करना था। अभी मुझे भी उतना आइडिया नहीं है, मैंने बहुत पहले पढ़ा था, but yeah this was the competition where Tianqi Chen himself participated and he won. He won that competition and that was the first time when people noticed कि यार कैगल में एक विनर ने एक नया algorithm ट्राई आउट किया है जिसका नाम है XGBoost, और फिर और भी लोग उसको ट्राई आउट करने लग गए। 2016 में क्या हुआ कि 29 जो विनिंग सबमिशंस थे कैगल पे, उसमें से 16 लोगों ने जो सॉल्यूशन प्रिपेयर किया था उसमें XGBoost था। और जैसे ही ये बात दुनिया के सामने आई, उसके बाद तो XGBoost की पॉपुलैरिटी बहुत तेजी से बढ़ गई, ठीक है। And at this point Tianqi Chen decided कि यार इस algorithm में, इस लाइब्रेरी में पोटेंशियल है और इसको हमें, हमें अगर और आगे बढ़ाना है तो फिर एक ही तरीका है कि हम इसको ओपन सोर्स करते हैं। ओपन सोर्स का मतलब हम इसका कोड दुनिया के सामने ले जाएँ और दुनिया भर में जितने भी Machine Learning enthusiast हैं, इंजीनियर्स हैं, वो लोग इसके ऊपर अपने एडिशंस करें। तो ही made XGBoost a open source project, और उसके बाद से तो फिर XGBoost ने मुड़ के कभी देखा ही नहीं। बहुत सारी चीजें इसमें ऐड हुई, आ, बहुत सारे नए features ऐड हुए, हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आ, बहुत सारे और ऑप्टिमाइजेशंस ऐड हुए जिससे इसका परफॉर्मेंस वगैरह और इम्प्रूव किया, स्पीड और बढ़ गया। उसके अलावा बिकॉज बहुत सारे लोगों ने आकर के डेवलपमेंट किया तो यहाँ पर मल्टीपल प्लेटफॉर्म का सपोर्ट आ गया, लाइक अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम्स, अलग-अलग प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के ऊपर भी XGBoost काम करने लग गया। उसके अलावा अगर आप बात करो तो XGBoost का जो डॉक्यूमेंटेशन है, जो ट्यूटोरियल्स हैं और इन जनरल जो कंटेंट अवेलेबल है इंटरनेट पे, वो भी बहुत बढ़ गया, तो उससे भी पॉपुलैरिटी और बढ़ने लग गई। आ, उसके अलावा अगर आप बात करो तो कैगल पे तो आज की डेट में हर कोई जब भी किसी भी कंपटीशन में पार्टिसिपेट करता है तो इट्स लाइक डिफॉल्ट कि वो अपना एक सॉल्यूशन तो कम से कम XGBoost लगा के ही प्रिपेयर करता है। तो ऑन द होल कम्युनिटी के इन्वॉल्व होने से क्या हुआ कि जो ग्रोथ XGBoost शायद 10 सालों में करता, उतना ग्रोथ उसने 5 सालों में कर लिया। और फास्ट फॉरवर्ड 2023, आज की डेट में हर कोई मानता है कि XGBoost इज समथिंग जो आपको आना ही चाहिए if you want to become a data scientist और machine learning engineer, because both in terms of performance and in terms of speed इसका कोई मैच नहीं है। So this was a brief history कि XGBoost कैसे आया और कैसे उसने Machine Learning के वर्ल्ड को रूल करना स्टार्ट कर दिया। तो गाइज हमने XGBoost के बारे में एक ओवरव्यू लिया और हमने XGBoost का हिस्ट्री भी पढ़ा। अब हमारा गोल है XGBoost को अच्छे से मास्टर करना, सो दैट हम इफेक्टिवली उसको यूज कर पाए किसी भी प्रोजेक्ट में। Now I will be very honest with you, XGBoost is a huge library, like बहुत सारी चीज़ें हैं XGBoost के अंदर, and if you are a beginner तो आपको बहुत ओवरवेलमिंग लग सकता है XGBoost को सीखना। आई एम नॉट सेइंग कि it is very difficult, but since बहुत सारी चीज़ें हैं थोड़ा सा डिफिकल्ट लग सकता है। तो मैंने क्या प्लान किया है कि फर्स्ट ऑफ ऑल हम XGBoost को मल्टीपल वीडियोस में डिवाइड करके पढ़ेंगे, बट ये जो वीडियो है हमारा, इसमें मैं आपको एक बार XGBoost के जो सारे के सारे features हैं ना, उसका एक आइडिया देना चाहता हूँ, एक इंट्यूशन देना चाहता हूँ, सो दैट आगे के वीडियोस में जब आप उनको डिटेल में पढ़ोगे तो एक बत्ती जलेगी दिमाग में कि हाँ ये हमने पढ़ा था, ठीक है। तो ideally this is the like website, यहाँ पे जाके आप थोड़ा बहुत XGBoost के बारे में पढ़ सकते हो। मोस्टली चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी जब आप डॉक्स पे जाओगे, and you can see docs में बहुत सारा कंटेंट है, ठीक है। सब कुछ पढ़ पाना तो पॉसिबल भी नहीं है, but like a lot of content is there. तो आई वुड जस्ट रिकमेंड एक बार जस्ट ग्लांस थ्रू करो, बाकी मैं आपको एक आइडिया देता हूँ कि क्या-क्या features हैं XGBoost में। सो, अगर हम तियांकी चेन की बात करें, who is the creator of XGBoost, तो while building this library XGBoost, उनके दिमाग में ना तीन मेजर एरिया ऑफ कंसर्न्स थे कि ये तीन चीजें तो इस लाइब्रेरी में होनी चाहिए। सबसे पहला एरिया ऑफ कंसर्न था परफॉर्मेंस। वो चाहते थे कि ये जो लाइब्रेरी हो इसका परफॉर्मेंस बहुत सही हो, ओवरफिटिंग की प्रॉब्लम ना हो, रोबस्ट हो। तो परफॉर्मेंस बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया था उनके दिमाग में। सेकेंड, उससे भी इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया था और कंसर्न था speed, because XGBoost is meant to be scalable, बड़े डेटा के ऊपर आराम से काम कर पाए, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन था। तो स्पीड के ऊपर भी बहुत फोकस किया गया है। And the third was flexibility. Flexibility in the sense, Tianqi Chen चाहते थे कि XGBoost ज्यादा से ज्यादा लोग यूज कर पाए। वो नहीं चाहते थे कि ये सिर्फ रिस्ट्रिक्टेड हो सिर्फ उन लोगों के पास जिनको पाइथन आता है, या फिर उन लोगों के पास जिनके पास सिर्फ विंडोज या लिनक्स का ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो he wanted flexibility both in terms of the platform of usage and the programming language that is being used. तो इन तीन कोर एरियाज पे सबसे ज्यादा काम हुआ है वाइल बिल्डिंग XGBoost. तो हम क्या करने वाले हैं, इन तीन एरियाज के बारे में एक एक करके डिस्कस करेंगे कि परफॉर्मेंस में क्या-क्या पॉइंटर्स हैं, स्पीड में क्या-क्या आया और फ्लेक्सिबिलिटी में क्या-क्या आया, ये हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है, एक एक करके। सो, तीनों एस्पेक्ट्स में सबसे पहले बात करते हैं फ्लेक्सिबिलिटी की। XGBoost बाय डिफॉल्ट इस तरीके से डिजाइंड है कि it is very very flexible. Tianqi Chen always had this philosophy in his mind कि एक लाइब्रेरी सक्सेसफुल तभी बनेगी जब वो बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाएगी। सो दैट्स वाई उन्होंने ये चार चीज़ें इम्प्लीमेंट की फ्लेक्सिबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहला was cross platform, which basically means कि XGBoost के जो मॉडल्स हैं वो किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे चल सकते हैं, बी इट बी लिनक्स और विंडोज या फिर Mac. In fact they are cross platform, which means कि अगर आपने लिनक्स पे मॉडल को बिल्ड किया है आप उसको विंडोज पे रन कर सकते हो, ठीक है। चलो ठीक है, क्रॉस प्लेटफॉर्म होना आज की डेट में कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, ज़्यादातर machine learning algorithms they are cross platform. इससे आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट डिस्कस करते हैं। दिस इज समथिंग यूनिक जो आपको बाकी के Machine Learning algorithms में नहीं मिलेगा। सो XGBoost actually multiple programming languages को सपोर्ट करता है। जनरली आप नोटिस करोगे कि जो भी आपके प्रिडिक्टिव मॉडल्स हैं वो या तो पाइथन में रन करते हैं या फिर आर में रन करते हैं, या फिर कभी-कभी कुछ, आ, ऐसे भी एल्गोरिदम्स हैं जो मैटप्लॉट, आ, मैटप्लॉटलिब में काम करते हैं। Matplotlib, I am sorry, not Matplotlib, MATLAB में काम करते हैं। आई गॉट कंफ्यूज्ड, ठीक है। मैटलैब एक, आ, बहुत फेमस Software है, उसमें भी आप कुछ प्रेडिक्टिव मॉडल्स रन कर सकते हो। बट XGBoost ने क्या किया, XGBoost ने सारे के सारे फेमस प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के लिए रैपर्स क्रिएट किए। सो आज के डेट में अगर आप देखो तो आप जावा।
Scala, Ruby, Python, R और भी कुछ लैंग्वेजेस हैं। इनफैक्ट अगर आप जाओगे ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन पे तो यहाँ पर you can see R, Java, Ruby, Swift, Julia, C, C plus plus, सभी के लिए आपके पास इंटरफेस अवेलेबल है। इनफैक्ट आप ये भी कर सकते हो कि आपने मॉडल बिल्ड किया लेट्स से पाइथन में और आप उसको लोड कर रहे हो जावा में और जावा में उसको यूज कर रहे हो। इनफैक्ट यहाँ पर एक छोटा सा कोड मैंने अटैच कर रखा है जस्ट टू शो यू कि ये जो बिट है ये आपने पाइथन में लिखा है। यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, एक मॉडल को बना रहे हो और उसको सेव कर रहे हो इस फाइल में, और फिर ये जो कोड है ये जावा में लिखा हुआ है और आप जावा में ये लाइब्रेरीज इंपोर्ट करके XGBoost की आप उसी मॉडल को लोड करके प्रिडिक्शन करवा रहे हो। तो this is such a powerful feature कि कल को मान लो आप एक वेबसाइट आपने बना रखी है अपने क्लाइंट के लिए जो फुली जावा में डिजाइंड है, बिकॉज काफ़ी सारे एंटरप्राइज एप्लीकेशंस जावा में बने होते हैं, एंड कल को आपको यहाँ पर एक, आ, एक Machine Learning का कंपोनेंट ऐड करना है। अब ज़्यादातर Machine Learning के कंपोनेंट्स जो होते हैं वो पाइथन में बनाए जाते हैं। अब यहाँ पर कंपैटिबिलिटी का इशू आ जाएगा, आप डायरेक्टली पाइथन का Machine Learning मॉडल को जावा में कैसे रन करोगे? एक ही तरीका है कि आप पहले पाइथन को यूज करके मॉडल को बिल्ड करो, उसको एक एपीआई सर्विस में कन्वर्ट करो और उस एपीआई सर्विस को जावा यूज करेगा। तो काफी सिस्टम डिजाइन के कंस्ट्रेंट्स यहाँ पर आ गए, बट व्हाट इफ डायरेक्टली आप ये कर पाओ, this would be so convenient. तो टियांकी चेन ने यही सोचा कि अगर हम बाकी लैंग्वेजेस के लिए भी रैपर्स क्रिएट कर दें तो फिर बहुत तरह के प्रोजेक्ट्स में XGBoost आसानी से यूज हो पाएगा। तो this was again great thinking by the creator, जिसने XGBoost की पॉपुलैरिटी को और हेल्प किया। इसके बाद XGBoost यहाँ पे नहीं रुका, uh, इसके अलावा भी एक चीज़ और है XGBoost में कि आपकी बहुत सारी जो और फेमस लाइब्रेरीज हैं उनके साथ भी सपोर्ट है XGBoost का। सो अगर आप बात करो मॉडल बिल्डिंग के प्रोसेस का, जहां पर आप डेटा एनालिसिस करते हो और फिर मॉडल्स बिल्ड करते हो, तो वहां पे XGBoost is compatible with all the famous Python libraries like, like NumPy, Pandas, plotting libraries like Matplotlib etcetera. Scikit-learn के साथ आप बहुत आसानी से काम कर सकते हो। अगर आप बात करो डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग की, अभी क्या होता है डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग हम लोग थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे, बट अभी जस्ट नाम जानने के लिए, if you are interested in distributed computing, तो जो फेमस लाइब्रेरीज हैं आपकी, जैसे कि स्पार्क हुआ या फिर पाईस्पार्क हुआ, या फिर डास्क हुआ, इनके साथ भी कंपैटिबल होता है XGBoost. If you talk about model interpretability, model interpretability जहां पर आप एक बार मॉडल के बनने के बाद उसको एक्सप्लेन करते हो, तो वहां पर भी कुछ फेमस लाइब्रेरीज हैं लाइक शैप एंड लाइम, इनके साथ XGBoost कंपैटिबल है। अगर आप बात करो मॉडल डिप्लॉयमेंट की, तो शायद आपने नाम सुना होगा डॉकर का, क्यूबरनेटीज का, इन सब के साथ भी XGBoost कंपैटिबल है। And lastly if you talk about workflow management, basically ML ops etcetera, तो यहाँ पर भी जो कुछ फेमस लाइब्रेरीज हैं लाइक अपाचे का एयरफ्लो है या फिर आपका एम एल फ्लो है, ये भी एक बहुत फेमस लाइब्रेरी है, इनके साथ भी आपका कंपैटिबिलिटी बहुत स्ट्रांग है XGBoost का। तो इस एस्पेक्ट पे भी बहुत काम किया गया है। लास्टली सबसे इंपॉर्टेंट कि XGBoost कई तरीकों के Machine Learning प्रॉब्लम्स के साथ कंफर्टेबल है। अगर आप बात करो लेट्स से लीनियर रिग्रेशन की, तो linear regression is just comfortable with regression problems, right? If you talk about logistic regression, तो it is just comfortable with classification problem. But XGBoost is like a algorithm जिसको आप किसी भी तरह का Machine Learning प्रॉब्लम दे दो वो उसको सॉल्व कर सकता है। सो रिग्रेशन प्रॉब्लम के ऊपर भी काम कर सकते हो, क्लासिफिकेशन में आप बाइनरी क्लासिफिकेशन पे भी काम कर सकते हो, मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन पे भी काम कर सकते हो। नॉट ओनली दैट, अगर आप टाइम सीरीज फोरकास्टिंग की बात करो तो टाइम सीरीज फोरकास्टिंग में भी आपका XGBoost बहुत यूज होता है और अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। इसके अलावा अगर आप रैंकिंग प्रॉब्लम्स की बात करो, रैंकिंग प्रॉब्लम्स क्या होती हैं, जहां पर आपको कुछ आइटम्स दे दिए जाते हैं और आपको उनको रैंक करना होता है किसी रिक्वायरमेंट के बेसिस पे, जैसे कि रिकमेंडर सिस्टम्स एंड ऑल, वहां पर भी XGBoost बहुत यूज होता है। इसके अलावा एनॉमली डिटेक्शन जो हुआ वहां पर भी XGBoost बहुत यूज होता है। And lastly, since XGBoost in is based on GBDT, that is gradient boosting decision trees, तो ग्रेडियंट बूस्टिंग डिसीजन ट्रीज में आप कोई भी डिफरेंशिएबल लॉस फंक्शन यूज कर सकते हो। तो ये फीचर XGBoost में भी है। कल को आप कोई भी प्रॉब्लम अपने हिसाब से डिफाइन कर सकते हो, अपना कस्टम लॉस फंक्शन दे सकते हो। लेट्स से कल को आपको एक ऐसा लॉस फंक्शन चाहिए जो पॉजिटिव पॉइंट्स को ज्यादा वेटेज दे रहा है नेगेटिव पॉइंट्स के कंपैरिजन में, तो आप अपना खुद का लॉस फंक्शन डिफाइन कर सकते हो। आपको एक ऐसा लॉस फंक्शन चाहिए जो फॉल्स पॉजिटिव को ज़्यादा वेटेज दे रहा है फॉल्स नेगेटिव से, तो आप वो डिज़ाइन कर सकते हो अपने लिए। आप अपने लिए खुद के कस्टम मैट्रिक्स भी बना सकते हो। ये सारा फ्लेक्सिबिलिटी आपको XGBoost देता है। तो आई होप इस पूरे डिस्कशन के बाद आपको समझ में आ रहा होगा कि क्यों flexibility has been a very important aspect of XGBoost। ठीक है, तो ये चार मेजर पॉइंट्स थे जो हमने यहाँ पर कवर किए। तो चलो गाइज, अब हम लोग अगले एस्पेक्ट की तरफ मूव करते हैं जिसके ऊपर बहुत फोकस किया गया XGBoost को बनाते टाइम। सो टियांकी चेन ने रियलाइज किया कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे डेटा सेट्स का साइज और बढ़ता जाएगा। तो अगर हमें एक बहुत तगड़ा powerful machine learning algorithm create करना है तो फिर उसके अंदर ये कैपेबिलिटी तो होनी चाहिए कि कितना भी बड़ा डेटा सेट आप उसको दे दो, वो उसके ऊपर ट्रेनिंग आराम से कर ले। तो फिर आज के जो एल्गोरिदम्स थे, मतलब ग्रेडियंट बूस्टिंग एंड ऑल, उनका स्पीड उतना अच्छा नहीं था बड़े डेटा सेट्स के ऊपर। तो XGBoost में क्या है कि बहुत सारे Software ऑप्टिमाइजेशंस अप्लाई किए गए हैं in order to increase the training speed. ठीक है, तो हम लोग क्या करने वाले हैं, एक एक करके ये सिक्स ऑप्टिमाइजेशंस के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिससे आपको ये समझ में आएगा कि क्यों XGBoost बाकी के Machine Learning algorithm से फास्ट होता है। इनफैक्ट पहले मैं आपको एक बार प्रूव करके दिखाऊंगा एम्पेरिकली कि सच में XGBoost का ट्रेनिंग टाइम कम है in comparison to gradient boosting. So यहाँ पर मैंने एक सैम्पल कोड लिखा हुआ है। So this is the sample code. यहाँ पर मैंने कुछ खास नहीं किया है, मैंने एक सिंथेटिक डेटा सेट बनाया है, एक टॉय डेटा सेट बनाया है जिसमें दस हजार, अ, रोज हैं और टू हंड्रेड कॉलम्स हैं। तो बहुत बड़ा डेटा सेट भी नहीं है बट छोटा भी नहीं है। और फिर मैंने क्या किया है, मैंने पहले इसके ऊपर ग्रेडियंट बूस्टिंग क्लासिफायर को ट्रेन किया है और फिर मैंने XGBoost क्लासिफायर को ट्रेन किया है और बस टाइम मेजर किया है। ठीक है, सिंपल सा कोड है। तो यहाँ पर you can see this is the result. इस डेटा के ऊपर ग्रेडियंट बूस्टिंग को ट्रेन होने में 72 सेकेंड्स लगे, वेयर एज XGBoost को ट्रेन होने में सिर्फ 5 सेकेंड्स लगे। तो ऑलमोस्ट 12 टाइम्स 13 टाइम्स फास्टर है। ठीक है, अब ये सबसे एक्यूरेट तरीका नहीं है ये डिफरेंस मेजर करने का, बट एम्पेरिकली ये प्रूव हो रहा है कि कभी भी आप कोई भी डेटा सेट उठाओ, स्पेशली अगर आप बड़े डेटा सेट्स उठाओ, तो XGBoost का training time at least 10 times कम होगा। And this is a big improvement. अगर आपको एक डेटा सेट के ऊपर मॉडल को ट्रेन करने में 10 घंटे लग रहे हैं, बहुत बड़ा डेटा सेट है, तो XGBoost को यूज करके आपको सिर्फ 1 घंटा लगेगा। तो ये एक बहुत बड़ी चीज थी जो XGBoost में है। कैसे है वो हम लोग समझेंगे। तो देर आर 6 एस्पेक्ट्स, हम लोग इन सबको एक एक करके डिस्कस करेंगे।
तो सबसे पहला पॉइंट है parallel processing. Parallel processing, I guess even if you are from non technical background you would be able to understand कि पैरेलल प्रोसेसिंग क्या होता है। आपको एक घर बनाना है, अगर आप अकेले ये घर बनाओगे तो लेट्स से आपको थर्टी डेज लग रहे हैं। इस प्रोसेस को फास्ट कैसे किया जा सकता है? आप ये काम अकेले मत करो, पाँच और लोगों को ले आओ, तो there is a good chance कि सभी लोग बराबर काम करें तो छः दिन में ये काम हो जाए। तो दैट्स द मेन आइडिया कि आप सीक्वेंशियली काम करने के बदले पैरेलली काम करते हो, काम डिवाइड कर लेते हो। बट जब मैंने पढ़ा कि XGBoost सपोर्ट करता है पैरेलल प्रोसेसिंग, तो मुझे एक बहुत मासूम सा डाउट आया। डाउट ये था कि हम सभी ने बूस्टिंग के बारे में ये पढ़ा है कि बूस्टिंग स्टेजेस में काम करता है। सो आप अपना डेटा देते हो पहले मॉडल को, पहला मॉडल कुछ गलतियाँ करता है और उस गलतियों को आप आगे भेजते हो सेकेंड मॉडल में। ये मॉडल कुछ गलतियाँ करता है, इसको आप भेजते हो थर्ड मॉडल में, एंड सो ऑन। तो एसेंशियली बूस्टिंग की अगर आप बात करो तो it is a sequential process, right? एक के बाद एक आप मॉडल्स को ट्रेन करते हो। तो मुझे ये जान करके बहुत सरप्राइजिंग लगा कि अगर कोई प्रोसेस एसेंशियली सीक्वेंशियल है तो आप उसमें पैरेलल प्रोसेसिंग लाओगे कैसे? तो थोड़ा रिसर्च करके मुझे समझ में आया कि एक्चुअली ये जो पैरेलल प्रोसेसिंग है ये मॉडल बिल्डिंग के टर्म्स में नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो मॉडल्स हैं ये अभी भी सीक्वेंशियली ही ट्रेन हो रहे हैं। मॉडल को बिल्ड करने के लिए हम पैरेलल प्रोसेसिंग नहीं लगाते, बट हर मॉडल को इंडिविजुअली बिल्ड करने में हम पैरेलल प्रोसेसिंग लगाते हैं। मैं समझाता हूं इस बात को। यहाँ पे हर मॉडल एक डिसीजन ट्री है। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि जब आप इस ट्री को बना रहे हो, ग्रो कर रहे हो, तो इसको बनाने के प्रोसेस में आप पैरेलल प्रोसेसिंग लगाते हो। जैसे ही फिर ये बन जाता है तो फिर आप अगले ट्री को बनाने के लिए पैरेलल प्रोसेसिंग लगाते हो। कैसे, मैं समझाता हूँ। नाउ इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको डिसीजन ट्रीज कैसे काम करते हो ये पता हो, नहीं तो आप समझ नहीं पाओगे। तो जो भी है मैं आपको बताता हूँ एक एग्जाम्पल लेके। मान लो हमारे पास ये डेटा है कि एज कितना है और, अ, मार्क्स कितने हैं और, अ, लेट्स से Placement कितने का लगा। मान लो यहाँ पे 21 साल है, यहाँ पे 98 है, यहाँ पे Placement लगा 13 लैक्स का, 19 है, 89 है और Placement लगा 11 लाख का, 17 है, 95 है और Placement लगा 15 लाख का। अब I know इस डेटा का कुछ बहुत ज़्यादा मीनिंग नहीं है, एग्जाम्पल देने के लिए मैंने आपको समझाया। अब अगर मुझे इस डेटा के ऊपर ये पहला मॉडल बनाना है, ये डिसीजन ट्री बनाना है, तो शायद आपको याद होगा डिसीजन ट्री बनता कैसे है। आपको क्या करना होता है, आपको सबसे पहले अपना रूट नोड खोजना होता है। अब रूट नोड आपके पास दो features हैं, एफ वन और एफ टू। इन दोनों में से ही किसी एक में रूट नोड बनेगा, या तो एफ वन मेरा रूट नोड बनेगा या तो एफ टू बनेगा। तो मुझे क्या करना पड़ता है, सबसे पहले मुझे अपने एज वाले कॉलम को पकड़ना है और इसको सबसे पहले सॉर्ट कर देना है। फिर मुझे स्प्लिटिंग पॉइंट्स निकालने हैं, जैसे इन दोनों का एवरेज हो गया 18, इन दोनों का एवरेज हो गया 20। तो बेसिकली मैं एक बार डेटा को डिवाइड करूंगा 18 के बेसिस पे और एक बार मैं डिवाइड करूंगा 20 के बेसिस पे, और मैं अपना एंट्रोपी या फिर जिनी इंडेक्स कैलकुलेट करूंगा। तो इन दोनों में से जिसमें भी मिनिमम आएगा वो मेरा स्प्लिटिंग क्राइटेरिया हो जाएगा। मान लो 18 आया तो स्प्लिटिंग क्राइटेरिया हो गया F one greater than eighteen और इसके कॉरस्पॉन्डिंग कुछ जिनी इंडेक्स वैल्यू है। फिर मैं सेम काम करूंगा मार्क्स के ऊपर। मैं सबसे पहले इनको सॉर्ट करूंगा, 89, 95, 98। तो स्प्लिटिंग वैल्यूज क्या होंगी इनके बीच में, लेट्स से 92 आ गया, इसके बीच में लेट्स से 97 आ गया। अब मैं इन दोनों के ऊपर स्प्लिटिंग मार के देखूंगा और जीनी इंडेक्स निकाल के देखूंगा, जिसमें भी मिनिमम आ रहा है मैं उसको सेलेक्ट कर लूंगा। लेट्स से वो आ रहा है 97 और इसके कॉरस्पॉन्डिंग एक जीनी वैल्यू है, राइट। और अब मैं इन दोनों को कंपेयर करूंगा, इन दोनों में जो कम होगा वही फाइनली मेरा रूट नोड बन जाएगा। बट अगर आप इस पूरे प्रोसेस में देखो तो हम क्या कर रहे हैं, हम पहले एफ वन में सारे स्प्लिटिंग क्राइटेरियाज को टेस्ट कर रहे हैं और फिर एफ टू में भी सारे स्प्लिटिंग क्राइटेरियाज को टेस्ट कर रहे हैं और फिर दोनों को आपस में कंपेयर कर रहे हैं। बट अगर आप देखो तो डोंट यू थिंक जब हम ये वाला काम कर रहे हैं तो साइड बाय साइड हम ये काम भी तो कर सकते हैं, इन दोनों का आपस में तो कोई रिलेशनशिप नहीं है। And this is where parallel processing comes in. So जैसे ही आप एफ वन को उठाते हो, आपके प्रोसेसर का एक दूसरा कोर एफ टू को उठा लेता है और ये दोनों काम पैरेलली होते हैं। यहाँ पर आपको एक स्प्लिटिंग क्राइटेरिया मिलता है, यहाँ पर आपको दूसरा स्प्लिटिंग क्राइटेरिया मिलता है, फिर आप इन दोनों को कंपेयर कर लेते हो और आपको आपका फाइनल स्प्लिटिंग क्राइटेरिया मिल जाता है। बट सिंस ये दोनों काम पैरेलल में हो रहे हैं तो ओवरऑल जो स्पीड है वो बढ़ जाती है। अब ये तो मैंने एग्जांपल दिया आपको सिर्फ दो फीचर्स का, इमेजिन करो 200 फीचर्स हैं। अगर आपने ये पैरेलल प्रोसेसिंग नहीं लगाया होता तो फिर एक के बाद एक आप सारे फीचर्स को ट्राई आउट करते और बहुत टाइम लग जाता। बट यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि पैरेलली काम कर सकते हो। ऑब्वियसली डिपेंड करेगा कि आपके प्रोसेसर में कितने कोर्स हैं। लेट्स से 8 कोर्स हैं, तो आप एक बार में 8 फीचर्स के ऊपर काम कर सकते हो, बट जो भी है स्पीड अप हो रहा है। तो ये आपका एन जॉब्स बोल करके एक हाइपर पैरामीटर होता है, उसमें आप जैसे ही माइनस वन डालोगे ये वाला प्रोसेस एक्टिवेट हो जाता है और आपका पैरेलल प्रोसेसिंग काम करने लग जाता है। बट या this is one of the optimizations जिसकी वजह से XGBoost फास्ट है। आई होप आपको पहला पॉइंट समझ में आ गया। तो अभी मैंने आपको बताया कि कैसे XGBoost parallel processing use करता है ट्री बिल्डिंग के प्रोसेस में, और इससे क्या फायदा होता है कि जो सारे ट्रीज बनते हैं वो थोड़ा फास्ट बनते हैं। बट XGBoost ऐसा इसलिए कर पाता है क्योंकि वो कुछ ऑप्टिमाइज्ड डेटा स्ट्रक्चर्स यूज करता है। डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है? डेटा को स्टोर करने का तरीका। तो बाकी के Machine Learning एल्गोरिदम्स क्या करते हैं कि वो डेटा को रो वाइज स्टोर करते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ। मान लो आपके पास ये डेटा है, CGPA, IQ और Placement कितने का लगा। यहाँ पे आपके पास अलग-अलग रोज हैं लाइक दिस। तो आपका जो बाकी Machine Learning एल्गोरिदम्स हैं या फिर इन जनरल स्टोरेज कैसा होता है कि रो वाइज बेसिकली ब्लॉक्स बन जाते हैं। So this is one block of information, this is second block of information, और फिर इसके ऊपर आप रो बाय रो प्रोसेसिंग करते हो। बट XGBoost एक different optimised data structure use करता है जिसको हम बोलते हैं कॉलम ब्लॉक। कॉलम ब्लॉक में आप क्या करते हो, instead of storing information row wise you store information column wise like this. आप अपने फीचर्स को अलग-अलग कॉलम ब्लॉक्स में स्टोर करते हो और जैसे ही पैरेलल प्रोसेसिंग की जरूरत होती है आप एक बार में एक कॉलम ब्लॉक को लेते हो और उसके ऊपर ऑपरेट करना स्टार्ट कर देते हो। You start finding the splitting criteria.
तो ये जो फर्स्ट वाला पॉइंट था पैरेलल प्रोसेसिंग, वो इसीलिए पॉसिबल हो पाया क्योंकि XGBoost इंटरनली डेटा को अलग ढंग से स्टोर कर रहा है। जहां पर बाकी एल्गोरिदम्स रो वाइज फैशन में स्टोर कर रहे हैं, XGBoost कॉलम ब्लॉक फैशन में स्टोर कर रहा है। इससे क्या फायदा हो रहा है, आप ये पैरेलल प्रोसेसिंग बहुत आसानी से कर पा रहे हो। This is just one example, इसके अलावा और भी एग्जांपल्स हैं जहां पर यू वुड सी कि बहुत स्मार्टली डेटा स्ट्रक्चर्स को यूज किया गया है to improve the speed of the algorithm. Let's move on to the third point. So जो थर्ड चीज है उसको बोलते हैं कैशे अवेयरनेस, कैशे या कैश मेमोरी जो भी आप बोलो। तो बेसिकली XGBoost जो है ना वो कैश मेमोरी को बहुत एफिशिएंटली यूज करता है। अब अगर आप नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड से आते हो और आपको नहीं पता कैश मेमोरी क्या होता है, तो जनरली एक कंप्यूटर के अंदर सेटअप कैसा होता है कि एक सीपीयू होता है जिसका काम होता है सारे के सारे कंप्यूटेशंस करना। बट कंप्यूटेशंस करने के लिए उसको डेटा की ज़रूरत होती है। डेटा होता है रैम में। तो पूरे टाइम क्या हो रहा होता है कि ये दोनों कंपोनेंट्स आपस में बात कर रहे होते हैं। सीपीयू को जब भी किसी पर्टिकुलर डेटा की ज़रूरत होती है वो रैम से मांग लेता है। ठीक है, ये दोनों कनेक्टेड है थ्रू अ सिस्टम बस। अब the problem with this approach is कि सिंस ये दोनों कंपोनेंट्स दो अलग हार्डवेयर हैं, तो ये जो डेटा ट्रांसफर हो रहा है ना, इसमें थोड़ा टाइम लग जाता है। तो इसी को सॉल्व करने के लिए एक कॉन्सेप्ट आता है कैश मेमोरी का। Cache memory is a very small memory जो सीपीयू के अंदर ही होती है। ठीक है, जनरली अगर आप एक नॉर्मल लैपटॉप की बात करो तो चार एमबी से लेकर के आठ एमबी या उससे थोड़ा ज़्यादा होता है, छोटा ही होता है। बट इसमें आप ऐसी चीज़ों को स्टोर करना चाहते हो जो कि बार-बार यूज होने वाली है। जैसे आपने शायद नोटिस भी किया होगा कि अगर कोई वेबसाइट आप बार-बार विजिट करते हो, लेट्स से आप डेली बेसिस पे विजिट करते हो, तो आप नोटिस करोगे कि एक हफ्ते बाद वो वेबसाइट को लोड होने में कम टाइम लगता है, बिकॉज कुछ बेसिक चीजें आप कैश मेमोरी में स्टोर कर लेते हो, जैसे कि उसका सीएसएस फाइल या फिर उसका लोगो, इस तरह की फाइल्स को आप स्टोर कर लेते हो कैश मेमोरी में, और अगली बार जब आप लोड करोगे तो आप एक्चुअली सर्वर से नहीं मंगा रहे, आप अपने ही मशीन से लोड कर रहे हो। तो XGBoost क्या करता है कि XGBoost utilizes this concept of cache memory. So अभी मैं पूरा तो नहीं समझा सकता बिकॉज अभी हमने डिटेल्स नहीं पढ़े हैं, बट XGBoost ट्री फॉर्मेशन के लिए एक कॉन्सेप्ट यूज करता है जिसको हम बोलते हैं हिस्टोग्राम बेस्ड ट्रेनिंग। तो उसको जब भी कोई न्यूमेरिकल फीचर मिलता है, जैसे कि सीजीपीए हुआ या आईक्यू हुआ, तो वो क्या करता है, इस फीचर के ऊपर एक हिस्टोग्राम बनाता है। आपको हिस्टोग्राम आई गेस पता होगा। अब हिस्टोग्राम बनता है बिन के ऊपर। मान लो आपके पास एक डेटा है इस तरीके से, जहाँ पे आईक्यू दिया हुआ है, मान लो 50 से लेकर के 150 तक। तो आप इसमें बिन्स बना सकते हो, जैसे एक बिन हो गया 50 से 60, दूसरा हो गया 60 से 70। इस तरीके से आप बिन्स बनाते हो और ऐसे आपका हिस्टोग्राम बनता है। तो XGBoost क्या करता है कि ये जो बिन्स की जो वैल्यू है उसको कैश मेमोरी में जाके स्टोर कर देता है, बिकॉज ये जो वैल्यूज हैं ये आपको बार बार लगने वाला है, मतलब बार बार यूज होने वाला है to build the tree. And similarly और भी जो रिक्वायर्ड चीजें हैं जो बार बार जरूरत है जिसकी, उसको आप क्या करते हो, आप कैश मेमोरी में डाल देते हो। इससे क्या होता है, आपका जो स्पीड है ट्रेनिंग का वो इम्प्रूव कर जाता है। सिंपल सा एग्जांपल देता हूं मैं आपको। मान लो आप किचन में खाना पका रहे हो, ठीक है, और आपको जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए हैं वो फ्रिज के अंदर रखा हुआ है। तो आपको जब जिस इंग्रेडिएंट की जरूरत है आप फ्रिज खोल रहे हो, निकाल रहे हो, खाना बना रहे हो। But then I realise, I am sorry not me, the cook realised कि यार देर आर सर्टेन इंग्रेडिएंट्स जिसकी जरूरत बार बार पड़ रही है। तो उसने उन इंग्रेडिएंट्स को उठा करके क्या किया, अपने बगल में रख लिया। अब उसको हर बार फ्रिज के पास जाने की जरूरत नहीं है, वो सीधे अपने पास से उठा करके यूज कर सकता है। तो यहाँ पर अपने पास जो रखा है उसको हम बोलेंगे कैश मेमोरी, जो फ्रिज है उसको आप बोलोगे रैम, और जो हमारा कुक है उसको आप बोलोगे सीपीयू। तो बेसिकली सिंपल शब्दों में बोला जाए, थोड़ा ज्यादा टेक्निकलिटी हो गई, कि कैश मेमोरी का जो कॉन्सेप्ट है XGBoost उसको एफिशिएंटली यूज करता है to build decision trees, and that is why थोड़ा और फास्ट हो जाता है XGBoost. Let's move on to the fourth point of optimization, जिसका नाम है out of core computing. So out of core computing क्या होता है, मैं आपको एकदम सिंपल शब्दों में समझाता हूँ। मान लो आपके पास एक कंप्यूटर है, uh, एक लैपटॉप है, जिसमें जो रैम है वो आठ जीबी है, और आपके मैनेजर ने आपको एक डेटा सेट दिया जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बट आपने जब उस डेटा सेट को देखा तो यू रियलाइज्ड कि ये डेटा सेट दस जीबी का है। Now the simple question is कि आप आठ जीबी रैम में दस जीबी का डेटा सेट लोड कैसे करोगे?
अगर आप लोड ही नहीं कर पाओगे तो फिर आगे तो कोई काम हो ही नहीं सकता। तो this is a big challenge in machine learning कि अगर आपके पास बहुत बड़ा डेटा सेट आ गया, इतना बड़ा कि आपका रैम भी उसको कंटेन नहीं कर सकता, तो फिर आप उस मॉडल को ट्रेन नहीं कर सकते। तो यहीं पर आता है out of core computing. Out of core computing में आप क्या करते हो कि आप अपने बड़े से डेटा सेट को, लेट्स से दस जीबी का जो डेटा सेट है, इसको आप चंक्स में डिवाइड कर देते हो। ठीक है, लेट्स से एक चंक हो गया दो जीबी का, और इस तरीके से आपने पाँच चंक्स बना दिए। अब आप क्या करते हो, एक बार में एक चंक को रैम में लोड करते हो, उसके ऊपर मॉडल को ट्रेन करते हो, फिर आप दूसरे चंक को लोड करते हो, फिर तीसरे को, फिर चौथे को, फिर पांचवे को, और ये सारा काम सीक्वेंशियली होता है। ठीक है, तो पहला दो जीबी को ट्रेन करने पे मॉडल का कुछ एक स्टेट है, लेट्स से स्टेट एस वन है, तो जब दूसरा चंक आप लोड करते हो तो एस वन से ही ट्रेनिंग काइंड ऑफ रिज्यूम होता है और स्टेट टू पे पहुँचता है, फिर स्टेट थ्री पे पहुँचता है, फिर स्टेट फोर पे पहुँचता है और फिर फाइनल स्टेट पे पहुँचता है। तो XGBoost is actually one of those algorithms, in fact I guess the only one, uh, जहाँ पर आपके पास ये आउट ऑफ कोर कंप्यूटिंग का फीचर अवेलेबल है, uh, सीधे सीधे इस लाइब्रेरी में। आपको कुछ नहीं करना है, आपके पास एक, uh, हाइपर पैरामीटर होता है, uh, जिसको आपको सेट करना होता है। उस हाइपर पैरामीटर का नाम होता है ट्री मेथड। इसको आप जैसे ही हिस्ट सेट करते हो, out of core computing kind of activate हो जाता है और आप फिर कितने भी बड़े डेटा सेट को चंक बाय चंक डिवाइड करके अपने मॉडल को ट्रेन कर सकते हो। आउट ऑफ कोर कंप्यूटिंग में कैश मेमोरी भी काफी इस्तेमाल होता है। सो जब आप ये मॉडल को ट्रेन कर रहे हो सीक्वेंशियली, तो जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं उनको आप साइमल्टेनियसली कैश मेमोरी में स्टोर कर लेते हो, जिनकी जरूरत बार-बार पड़ने वाली है, और फिर आप कैश मेमोरी से उन इंफॉर्मेशन को निकाल करके इस ट्रेनिंग को परफॉर्म करते हो। तो out of core computing works in tandem with cache awareness, ये दोनों चीजें साथ में काम करती हैं। बट जो भी है, this is a very important feature because ये फीचर के होने से आप XGBoost को कितने भी बड़े डेटा सेट के ऊपर लगा सकते हो। ठीक है, तो this was the fourth optimization that is available in XGBoost। तो गाइज अगले पॉइंट पे मूव करते हैं। अगला पॉइंट बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है और वो है डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग।
सो, अगर आप Software बैकग्राउंड से हो तो शायद आपने ये टर्म सुना होगा, बहुत ही फेमस है, बहुत ही बज़ वर्ड माना जाता है और ऑनेस्टली जो लोग इंडस्ट्री में इसको कर पाते हैं उनको पैसे वैसे भी बहुत अच्छे मिलते हैं। So let me first explain distributed computing होता क्या है और फिर मैं आपको XGBoost के कॉन्टेक्स्ट में एक्सप्लेन करूंगा कि डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग कैसे यूज करता है XGBoost। So if you talk about distributed computing, distributed computing का मतलब है आपके पास बहुत सारी मशीन्स हैं, ठीक है, और, uh, लिटरेचर में इन मशीन्स को नोड्स बुलाया जाता है। Each of these are called nodes. और अब आप क्या करते हो, मान लो आपके पास कोई एक टास्क है, जैसे कि to train a model on a data set, this is the task. तो आप क्या कर रहे हो, इन सारे नोड्स को यूज करके इस टास्क को कंप्लीट करते हो। So basically distributed computing is a process where you divide your task और distribute your task to different nodes, और सभी को अपना अपना काम मिलता है, सभी लोग अपना अपना काम पैरेलली परफॉर्म करते हैं। यही होता है डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग। अब अगर आप बात करो XGBoost की, तो XGBoost में आपके पास ये फीचर है कि अगर आप चाहो तो मल्टीपल डिवाइसेस के ऊपर साथ में ट्रेनिंग करवा सकते हो, ठीक है। फायदा क्या है? फायदा ये है कि मान लो आपके पास एक ह्यूज डेटा सेट है जो आप एक सिंगल मशीन के ऊपर लोड ही नहीं कर सकते, तो इन दैट केस आप उस डेटा सेट को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके अलग-अलग नोड्स को दे सकते हो और ये सारे नोड्स इंडिपेंडेंटली उसके ऊपर ट्रेनिंग परफॉर्म करेंगे और बाद में एग्रीगेट कर देंगे रिजल्ट्स को। अब I know आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये सेम काम तो हम आउट ऑफ कोर कंप्यूटिंग से भी कर सकते हैं, जहां पर हम छोटे-छोटे चंक्स बना करके सेम मशीन में फीड कराएं, but there is a benefit with distributed computing. सोच के देखो क्या है वो benefit. Out of core computing में क्या होता है कि आप चंक्स में डिवाइड कर रहे हो, बट आपका जो मशीन है वो तो एक ही है, तो वो एक बार में एक ही चंक के ऊपर काम कर सकता है। यहाँ पे समझना, जब आपने 5 चंक्स बनाए थे तो आपका मशीन एक बार में एक ही चंक को प्रोसेस कर रहा था सीक्वेंशियली। बट यहाँ पर देखो, मान लो अगर आपके पास 5 नोड्स हैं और आपके पास 10 जीबी का डेटा सेट है, आपने उसको ब्रेक डाउन किया इनटू 5 चंक्स। अब आप क्या कर सकते हो, अपनी पांचों मशीन्स में एक एक चंक भेज सकते हो और ये जो ट्रेनिंग है वो पैरेलली होगा। तो बेसिकली स्पीड बढ़ गया।
तो बड़े डेटा सेट्स के साथ फर्स्ट ऑफ ऑल आप काम कर पा रहे हो। सेकेंड बेनिफिट है कि फास्टर ट्रेनिंग होगा, तो this is like a better option. अब होता कैसे, मैं आपको एक बार समझाने की कोशिश करता हूँ ये पूरा का पूरा प्रोसेस। सो आप क्या कर रहे हो, आप अपने डेटा सेट को पाँच चंक्स में डिवाइड कर दिए, इसको डी वन मिला, इसको डी टू मिला, इसको थ्री मिला, इसको फोर मिला, इसको फाइव मिला। अब हर मशीन क्या करेगा, अपने गिवन डेटा के ऊपर ट्री बिल्डिंग का प्रोसेस स्टार्ट करेगा। मान लो हमारे दस जीबी वाले डेटा में दो फीचर्स थे, एफ वन और एफ टू। तो सभी के पास पहले तो वन फिफ्थ ऑफ द डेटा है, यू जस्ट मेक श्योर कि सभी को बराबर डेटा मिल रहा है। अब सभी लोग क्या करेंगे, अपने एफ वन और एफ टू के ऊपर प्रोसेसिंग करेंगे और बेस्ट स्प्लिटिंग क्राइटेरिया निकाल के देंगे। तो एफ वन के लिए एक स्प्लिटिंग क्राइटेरिया यहाँ से आएगा, एक यहाँ से आएगा, एक यहाँ से आएगा, एक यहाँ से आएगा और एक यहाँ से आएगा। अब क्या करना है आपको, आपको एग्रीगेशन परफॉर्म करना है। सो एक और नोड होगा जो काइंड ऑफ मास्टर का काम करेगा और वो ये पूरा का पूरा कम्युनिकेशन हैंडल करेगा। वो जाके पूछेगा कि बताओ तुम्हारा स्प्लिटिंग क्राइटेरिया क्या है, तुम्हारा क्या है, तुम्हारा क्या है, तुम्हारा क्या है, तुम्हारा क्या है, और वो चेक करेगा कि कौन से स्प्लिटिंग क्राइटेरिया से सबसे ज्यादा फायदा हो रहा है और फिर उस स्प्लिटिंग क्राइटेरिया को सेलेक्ट कर लेगा। तो बेसिकली आप क्या कर रहे हो, आप डेटा को फर्स्ट ऑफ ऑल पार्टीशन कर रहे हो, दैट इज स्टेप वन। फिर आप हर डेटा को लोकली ट्रेन कर रहे हो on one single node. Then there is a master node जिसका काम है पूरा का पूरा कम्युनिकेशन देखना और एग्रीगेशन परफॉर्म करना। And once the aggregation is done, आपका काम हो गया। तो this is the process of distributed computing जो XGBoost में आपको मिलता है। बट इसको इंप्लीमेंट करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, आपको ना एक्सटर्नल लाइब्रेरीज यूज करनी पड़ती हैं। मैंने बताया था आपको वीडियो की शुरुआत में कि XGBoost का एक और अच्छा फीचर क्या है कि वो एक्सटर्नल लाइब्रेरीज के साथ इंटीग्रेट हो सकता है। तो यहाँ पर आप इस काम को करवाने के लिए एक लाइब्रेरी होती है जिसका नाम है डास्क, उसको आप यूज कर सकते हो, या फिर आप कुबरनेटीज भी यूज कर सकते हो। ठीक है, तो ये कुछ ऑप्शंस हैं आपके पास जिनको यूज करके you can perform distributed computing. In some future video I I teach ये कैसे करना है, but just wanted to give you give you a rough idea कि डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग क्या है और XGBoost उसको कैसे इंप्लीमेंट करता है। तो guys let's move on to the last part of speed वाला aspect, and that is GPU support. GPU stands for graphical processing unit या ग्राफिक्स कार्ड बोलते हैं हम लोग उसको पॉपुलरली। तो अभी तक हमने जो भी डिस्कशंस किए इसके पहले, उसमें ये अजम्पशन था कि जो भी प्रोसेसिंग हो रहा है वो सीपीयू के थ्रू हो रहा है।
मेन बंदा सीपीयू है। बट आपको भी पता है जैसे जैसे डेटा बड़ा होता जाता है तो सीपीयू स्लो होता जाता है, लाइक सीपीयू उतना तेजी से काम नहीं कर पाता है। तो अब very good approach is to use a GPU और a graphics card. Deep learning essentially यही कर रहा है। डीप लर्निंग की सारी ट्रेनिंग आपको पता है वो जीपीयूज के ऊपर होती है। जीपीयू होता क्या है basically, it's it's basically a processor जहाँ पे बहुत सारे कोर्स होते हैं, लाइक लेस पावरफुल, सारे के सारे जो कोर्स हैं वो कम पावरफुल होते हैं बट मोर इन नंबर्स। तो हर कोर बहुत बड़ा कैलकुलेशंस नहीं कर सकता है, लेकिन छोटे-छोटे कैलकुलेशंस कर सकता है। तो दैट इज वाई जीपीयूज को बहुत यूज किया जाता है गेमिंग में, जहाँ पे बहुत हाई ग्रेड ग्राफिक्स डिस्प्ले करना है, डीप लर्निंग की ट्रेनिंग में जहाँ पे बहुत छोटे-छोटे मैट्रिक्स बेस्ड कैलकुलेशंस करने हैं। तो XGBoost के बारे में जो क्रिएटर्स थे उन्होंने ये रियलाइज किया कि सिंस उन्होंने काफ़ी सारा टास्क पैरेलल बना दिया है, लाइक जो हिस्टोग्राम बेस्ड ट्रेनिंग होती है उसमें जो हिस्टोग्राम का क्रिएशन है प्लस जो स्प्लिट फाइंडिंग की जा रही है, ये सारे टास्क हाईली पैरेललाइजेबल है, मतलब इनको पैरेलल में किया जा सकता है। तो दे थॉट कि then why not use a GPU as well, and that's when they they decided कि हम जीपीयू का सपोर्ट देंगे। And XGBoost is one such library जहाँ पे आपके पास जीपीयू का सपोर्ट है। इनफैक्ट ये ग्राफ देखो, ये मैंने एक ब्लॉग से उठाया। यहाँ पर एक्स एक्सिस पे टेस्ट एरर है जिसको हम मिनिमाइज करना चाह रहे हैं, और एक्स एक्सिस पे आपका टाइम है। तो यू कैन सी ये जो ऑरेंज वाला कर्व है ये सीपीयू का कर्व है जिसमें 32 कोर्स है, and this blue curve is a Tesla P hundred GPU, and you can see सिर्फ 120 सेकेंड्स के आसपास में आप already you are performing much better because you are working with a GPU. तो कुछ खास करना नहीं होता है, आपको बेसिकली एक हाइपर पैरामीटर मैंने अभी ऊपर भी बताया जिसका नाम है ट्री मेथड, इसका वैल्यू आपको सेट करना होता है टू जीपीयू अंडरस्कोर हिस्ट, और इंटरनली आपके कंप्यूटर में अगर ग्राफिक्स कार्ड है तो XGBoost उसको यूज करने लग जाएगा to perform the training, and you would notice कि आपका स्पीड अप हो जाएगा पूरा का पूरा प्रोसेस। तो this is the sixth but a very important point कि कैसे XGBoost software ऑप्टिमाइजेशंस कर रहा है to be faster, speedier. ठीक है, अब अगर मैं आपको ये सारी चीज़ें बताने के बाद पूछूँ कि क्या लग रहा है आपको XGBoost के बारे में, किस तरीके से इन लोगों ने Software को यूज़ किया है to improve the speed of the algorithm, I am pretty sure आपके दिमाग में एक वर्ड आ सकता है, and maybe that word could be extreme. नहीं, लाइक इन्होंने Software के सारे कॉन्सेप्ट्स उठाए जो भी हैवी हैवी कॉन्सेप्ट्स थे और उन सबको लगा दिया ग्रेडियंट बूस्टिंग के ऊपर, और तब निकला XGBoost। And no wonder XGBoost का जो पूरा का पूरा नाम है वो है एक्सट्रीम ग्रेडियंट बूस्टिंग, और ये एक्सट्रीम वर्ड यहीं से आ रहा है। दे ऑल्सो रियलाइज्ड कि यार हमने थोड़ा ज़्यादा ही एक्सट्रीम काम कर दिया है, लाइक जो ऑप्टिमाइजेशन हमें लगाने थे we have gone extreme, and that's why they called it called this algorithm XGBoost। ठीक है, तो ये हो गया एक एस्पेक्ट जहाँ पे हमने ये पढ़ा कि Software Engineering के कॉन्सेप्ट्स को लगा करके कैसे ग्रेडियंट बूस्टिंग को और ऑप्टिमाइज किया गया। अब हम लोग अगले सेक्शन में जाएँगे और हम लोग डिस्कस करेंगे कि Machine Learning के कॉन्सेप्ट्स को कैसे यूज करके परफॉर्मेंस को और ऑप्टिमाइज किया गया। वो हमारा नेक्स्ट पॉइंट ऑफ डिस्कशन होगा। सो गाइस, अब हम लोग मूव कर रहे हैं थर्ड एस्पेक्ट ऑफ XGBoost की तरफ, एंड दैट इज परफॉर्मेंस। अब हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे टियांकी चेन ने अलग-अलग एस्पेक्ट्स पे काम करके परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया। और यहाँ पर आप देखोगे किस तरीके से Machine Learning के कॉन्सेप्ट्स, एडवांस कॉन्सेप्ट्स को यूज किया गया है XGBoost को बेटर बनाने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग पाँच पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, आ, एक एक करके। सबसे पहले मैं आपको फर्स्ट पॉइंट के बारे में बताता हूँ। सो फर्स्ट पॉइंट है regularised learning objective. So I guess आपको रेगुलराइजेशन के बारे में पता होगा। हम लोगों ने जब लीनियर मॉडल्स पढ़ा था, linear regression, logistic regression etcetera, तो वहाँ पे हमने रेगुलराइजेशन का कॉन्सेप्ट पढ़ा था और हमने वहाँ पे L one, L two regularisation के बारे में पढ़ा था। अब नटशेल में मैं आपको बता देता हूँ कि रेगुलराइजेशन आप मोस्टली तब यूज करते हो जब आपका मॉडल ट्रेनिंग डेटा पे तो अच्छा रिजल्ट दे रहा होता है, बट टेस्टिंग डेटा पे जो रिजल्ट्स हैं वो उतने अच्छे नहीं आते। बेसिकली ओवरफिटिंग के सिचुएशन में आप अपने मॉडल को थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हो using a regularisation term. So आप बेसिकली क्या करते हो, आप अपने लॉस फंक्शन में एक रेगुलराइजेशन का टर्म ऐड कर देते हो। और अब क्या करना है आपको अपने लॉस फंक्शन को सॉल्व करने के लिए इसको भी सॉल्व करना पड़ेगा और इसको भी सॉल्व करना पड़ेगा। तो this is the basic idea behind regularisation. अब ग्रेडियंट बूस्टिंग जो था उसमें आप कोई भी डिफरेंशिएबल लॉस फंक्शन यूज तो कर सकते थे, बट यहाँ पर रेगुलराइजेशन अप्लाई नहीं किया जा सकता था। ग्रेडियंट बूस्टिंग में जो रेगुलराइजेशन अप्लाई होता था टू रिड्यूस ओवरफिटिंग, वो दो तरीके का होता था। एक होता था लर्निंग रेट से, जहाँ पर आप हर सबसीक्वेंट ट्री के अंदर एक लर्निंग रेट से मल्टीप्लाई करते थे उसका इम्पैक्ट रिड्यूस करने के लिए। और सेकंड होता था ट्री कंस्ट्रक्शन के प्रोसेस में आप उसको प्रून वगैरह किया करते थे, राइट। यहाँ पर क्या फायदा है XGBoost में कि XGBoost में आपका जो लॉस फंक्शन है उसमें बाय डिफॉल्ट एक रेगुलराइजेशन टर्म होता है। इससे क्या फायदा होता है कि जब आप अपने लॉस फंक्शन को मिनिमाइज करने की कोशिश करते हो तो आपका फोकस रेगुलराइजेशन टर्म पे भी जाता है और अपने आप फिर रेगुलराइजेशन होने लग जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ। सो, ये हमारा ओरिजिनल XGBoost का पेपर है। सो, यहाँ पर अगर आप नीचे जाओ तो ट्री बूस्टिंग में जो पहला पॉइंट है ना वो एग्जैक्टली यही है, रेगुलराइज्ड लर्निंग ऑब्जेक्टिव। एंड यहाँ पर यू कैन सी कि ये आपका ओवरऑल लॉस फंक्शन है XGBoost का। तो यहाँ पर आपके पास एक डिफरेंशिएबल लॉस फंक्शन है आपके प्रिडिक्शन और आपके टारगेट के बेस के ऊपर बेस्ड, और साथ ही साथ ये टर्म ऐड होता है। अब इस टर्म में अगर आप यहाँ पे फोकस करो तो दिस इज द रेगुलराइजेशन का टर्म। यहाँ पे W is basically the weight of the leaf और lambda is your regularization parameter which is a hyper parameter. तो सिंस ये आपके लॉस फंक्शन में ही प्रेजेंट है तो बहुत आसानी हो जाती है रेगुलराइजेशन को डायरेक्टली अप्लाई करने में। जबकि अगर आप नोटिस करोगे, आ, यहाँ पर ग्रेडियंट ट्री बूस्टिंग में ये चीज नहीं हुआ करती है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, आ, जब हम लोग मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन पढ़ेंगे। इस पॉइंट पे मैं बस आपको ये समझाना चाहता था कि XGBoost का परफॉर्मेंस थोड़ा अच्छा इसलिए भी है बिकॉज अलग से कोशिश की गई है रेगुलराइजेशन ऐड करने की। उससे क्या होगा कि आपका जो मॉडल है वो थोड़ा सा जनरल टाइप का बनेगा, जनरल मॉडल बनेगा और अलग-अलग टाइप के डेटा सेट्स पे उसका परफॉर्मेंस अच्छा होगा। एंड इट्स मोस्टली बिकॉज आपका लॉस फंक्शन ही इस तरीके से डिजाइंड है कि उसमें बाय डिफॉल्ट एक रेगुलराइजेशन टर्म है। आई होप आपको ये पॉइंट समझ में आ गया। So guys let's move on to the next point, that is handling missing values. अब ये पॉइंट समझने के लिए हम लोग, uh, ये थर्ड पॉइंट पहले समझेंगे जो कि है स्पार्सिटी अवेयर स्प्लिट फाइंडिंग। ये आप जैसे ही समझ जाओगे तो आपको सेकंड वाला पॉइंट ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा कि XGBoost मिसिंग वैल्यूज को कैसे हैंडल करता है। Just to give you some context, आज तक हमने यही पढ़ा है कि कोई भी Machine Learning algorithm के पास अगर आप एक ऐसा डेटा सेट भेजोगे जिसमें मिसिंग वैल्यूज हैं तो वो काम नहीं करेगा, राइट? मिसिंग वैल्यूज के ऊपर काम नहीं किया जाता है। तो दैट इज वाई हमें क्या करना पड़ता है, हमें प्री प्रोसेसिंग करनी पड़ती है और हमें अपने मिसिंग वैल्यूज को इम्प्यूट करना पड़ता है, या तो हम हटा देते हैं या फिर उसको फिल करते हैं। बट XGBoost में ऐसी ज़रूरत नहीं है। XGBoost बाय डिफॉल्ट खुद से मिसिंग वैल्यूज को हैंडल कर सकता है। कैसे, वही समझने के लिए हम लोग पढ़ेंगे स्पार्सिटी अवेयर स्प्लिट फाइंडिंग। सबसे पहले स्पार्सिटी क्या होता है? स्पार्सिटी होता है जब आपके डेटा में खूब सारे जीरोस हों या मिसिंग वैल्यूज हों। अब XGBoost के अंदर एक मैकेनिज्म है जिससे वो फर्स्ट ऑफ ऑल समझ पाता है कि देयर इज स्पार्सिटी और फिर उसको हैंडल कर पाता है। Let me give you one example कि कैसे मिसिंग वैल्यूज यहाँ पे हैंडल हो रही हैं। सो मान लो हमारे पास एक फीचर है एफ वन जिसमें अलग-अलग, अ, वैल्यूज दी हुई हैं and then there is a missing value. अब कोई और algorithm क्या होता कि वो इसके ऊपर काम ही नहीं करता because there is a missing value, तो आपको या तो इसको फिल करना होता या तो हटाना होता। बट XGBoost क्या करता है, XGBoost स्मार्टली समझने की कोशिश करता है कि किस डायरेक्शन में मिसिंग वैल्यू को फिल करना चाहिए। मैं आपको समझाता हूँ इसका क्या मतलब है। सो, आपको क्या करना है, सबसे पहले एक स्प्लिटिंग क्राइटेरिया डिसाइड करना है। तो आपका पहला स्प्लिटिंग क्राइटेरिया हो गया 4.5, अगला हो गया 5.5। उसके बाद मिसिंग वैल्यूज के आसपास आप स्प्लिटिंग क्राइटेरिया डिसाइड नहीं करते हो, अ, 6 और 8 के बीच में हो गया लेट्स से 7 और यहाँ पे हो गया 8.5। तो अब आप क्या कर रहे हो, आप एक नोड बना रहे हो F one greater than four point five, right. अब आप हर डेटा पॉइंट को जाकर के चेक करोगे कि वो लेफ्ट वाले नोड में आएगा या राइट वाले नोड में आएगा। जैसे 4 वाला चीज यहाँ पे, आ, 4 वाला चीज यहाँ पे आ गया, F one is, this is yes, this is no, तो 4 वाला पॉइंट यहाँ पे आ गया, बाकी के 5, 6, 8 और 9 यहाँ पर आ गए, राइट। अब सवाल ये है कि ये मिसिंग वैल्यू का हमें क्या करना है, ये इस नोड में जाएगा या फिर इस नोड में जाएगा। तो XGBoost क्या करता है कि वो दो बार ये स्प्लिटिंग करेगा, एक बार मिसिंग वैल्यू को यहाँ पे भेज देगा और फिर गेन कैलकुलेट करेगा, और एक बार मिसिंग वैल्यू को यहाँ पे भेजेगा और फिर गेन कैलकुलेट करेगा, और जहाँ पे भी मैक्सिमम वैल्यू आ रहा है वो समझ जाएगा कि उस नोड में डालना चाहिए। तो इस तरीके से वो क्या कर रहा है XGBoost, कि वो एक डायरेक्शनल सेंस बनाने की कोशिश कर रहा है कि मिसिंग वैल्यूज को किस डायरेक्शन में फिल करना चाहिए, and that is how XGBoost handles missing values. तो अभी मैंने बहुत डिटेल में आपको नहीं बताया, इसके ऊपर I will make a separate video, ये पूरी चीज कैसे काम करती है समझाने के लिए। फिलहाल what I can do is I can give you a small code example कि सच में अगर आप मिसिंग वैल्यूज दे दोगे XGBoost को तो भी वो हैंडल कर लेगा। सो ये कोड मैंने लिख रखा है, So this is the code. यहाँ पर आप देखो ये हमारा डेटा है, इसमें दो फीचर्स हैं। तो पहले फीचर में तो कोई मिसिंग वैल्यू नहीं है, बट दूसरे फीचर में एक मिसिंग वैल्यू है, ठीक है। और ये हमारा वाई वैल्यू है। हमने कुछ नहीं किया, हमने सीधे सीधे ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया, XGB क्लासिफायर लगाया, एंड यू कैन सी मैंने कहीं भी मिसिंग वैल्यू को फिल करने की कोशिश नहीं की है, हटाने की कोशिश नहीं की है। मैंने मॉडल को ट्रेन किया और एक्यूरेसी निकाला। ये देखो हमारा एक्यूरेसी पॉइंट फाइव आ रहा है। और कोई Machine Learning algorithm काम ही नहीं करता नैन वैल्यू बोल के, but XGBoost is not like that. XGBoost internally missing values को हैंडल कर सकता है, ठीक है। तो मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दिया, बाकी हम इसको डिटेल में कवर करेंगे। तो guys let's move on to the next point. The next point is efficient split finding. और इसमें हमें दो चीज़ों के बारे में जानना है, एक है वेटेड क्वांटाइल स्केच और एक है अप्रॉक्सीमेट ट्री लर्निंग, ठीक है। This is a important part, like this is a part जिसकी वजह से XGBoost not in terms of speed अच्छा परफॉर्म करता है, बट उसका लाइक डेटा सेट्स पे परफॉर्मेंस भी इंप्रूव करता है। तो मैं आपको बेसिक आइडिया देता हूँ बिकॉज ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। सो आई गेस आपको ये तो पता होगा कि बूस्टिंग एल्गोरिदम्स या फिर इवन बैगिंग एल्गोरिदम्स ट्री बनाने के ऊपर डिपेंड करते हैं। They build a lot of trees. अब ट्रीज बनाने में एक बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि मान लो आपके पास जो फीचर्स हैं वो न्यूमेरिकल है, लाइक दिस। अब अगर आपको यहाँ पर ट्री बनाना है तो आपको हर नोड पे एक स्प्लिटिंग क्राइटेरिया डिसाइड करना पड़ेगा। बट स्प्लिटिंग क्राइटेरिया आप डिसाइड कैसे करते हो? सो, आप एक टेक्निक यूज करते हो जिसको बोला जाता है एग्जैक्ट ग्रीडी सर्च। इसमें आप क्या करते हो, हर दो पॉइंट्स के बीच का एवरेज ले लेते हो और फिर उसको पकड़ के आप स्प्लिटिंग क्राइटेरिया बनाते हो और फिर सबको कंपेयर करते हो, सबके रिजल्ट्स को कंपेयर करते हो। ये हमने पढ़ा था डिसीजन ट्रीज में। अब इस अप्रोच में प्रॉब्लम क्या है कि ऑब्वियसली ये आपको बेस्ट रिजल्ट तो दे देगा because you are actually trying out all the values, but I think आप समझ पा रहे हो कि इस अप्रोच में प्रॉब्लम ये है कि ये अप्रोच स्लो है क्योंकि आपको खूब सारी वैल्यूज ट्राई आउट करनी है। Imagine this is a big data set, इसमें एक करोड़ वैल्यूज हैं, तो आपको कितनी बार ये चीज करनी पड़ेगी। तो यहीं पर ये कॉन्सेप्ट आता है अप्रॉक्सीमेट ट्री लर्निंग का। सो, इस कॉन्सेप्ट में आप क्या करते हो कि आप सारी वैल्यूज ट्राई आउट नहीं करते हो, instead what you do is कि आप अपने इस न्यूमेरिकल कॉलम को बिन कर लेते हो। बिन कर लेते हो मतलब बिन्स में डिवाइड कर लेते हो। जैसे एक बिन हो गया एक से लेके पाँच, दूसरा बिन हो गया छह से लेके दस, तीसरा हो गया ग्यारह से लेके पंद्रह एंड सो ऑन। तो आप बिनिंग कर लेते हो। सो आपका जो कंटिन्यूअस वेरिएबल था अब वो डिस्क्रीट हो गया। तो ऑब्वियसली उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आएगा जितना एग्जैक्ट ग्रीडी सर्च में आता था, बट स्पीड बहुत बढ़ सकता है, राइट। तो इसको बोला जाता है अप्रोक्सीमेट ट्री लर्निंग। अब जो अप्रोक्सीमेट ट्री लर्निंग है उसमें आपको ये जो बिन्स बनाने हैं, अब बिन्स बनाने हैं तो एक्चुअली ये जो बिन्स बनाने का पूरा प्रोसेस है और इस तरीके से जो ट्रेनिंग होती है इसको हम हिस्टोग्राम बेस्ड ट्रेनिंग बोलते हैं XGBoost में, क्योंकि आप बिन्स क्रिएट कर रहे हो जैसे आप हिस्टोग्राम में बिन्स क्रिएट करते हो। तो ये बिन्स क्रिएट करने के प्रोसेस के लिए हम जो टेक्निक यूज करते हैं उसको हम बोलते हैं वेटेड क्वांटाइल स्केच। सो आप क्या करते हो, आप इस न्यूमेरिकल कॉलम का डिस्ट्रीब्यूशन स्टडी करते हो। You study the distribution, let's say this is the distribution, ठीक है। अब इस डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से आप बिन्स डिसाइड करते हो। आप बोलते हो एक बिन हो जाएगा यहां से यहां तक, फिर एक बिन हो जाएगा यहां से यहां तक, एक बिन हो जाएगा यहां से यहां तक, फिर एक बिन यहां से यहां तक, ऐसे। सो बेसिकली आप क्या कर रहे हो, आप क्वांटाइल्स कैलकुलेट कर रहे हो और उन क्वांटाइल्स के बेसिस पे आप ये बिन्स बना रहे हो। जैसे एक बिन हो सकता है जीरो से थर्टीएथ क्वांटाइल, एक हो सकता है थर्टीएथ से फोर्टी फिफ्थ क्वांटाइल। आप बिनिंग जो कर रहे हो वो क्वांटाइल्स के बेसिस पे कर रहे हो। अब इसका बेनिफिट क्या है मैं वो समझा देता हूँ आपको, एग्जैक्ट तरीका हम आगे पढ़ेंगे क्यों हम क्वांटाइल्स को यूज कर रहे हैं ये बिन्स बनाने के लिए। इससे ये फायदा है, देखो एक तरीका क्या हो सकता था बिन्स बनाने का। एक तरीका मान लो आपके पास जो फीचर है उसमें जो वैल्यूज हैं वो जीरो से हंड्रेड के बीच में है, मान लो सारी वैल्यूज। तो एक तरीका क्या होता बिनिंग करने का, आप यूनिफॉर्म बिनिंग करते। यूनिफॉर्म बिनिंग करते मतलब जीरो से दस का एक बिन, दस से लेके बीस का एक बिन, बीस से लेके तीस का एक बिन, ऐसे करते करते नाइन्टी से लेके हंड्रेड का एक बिन। बट ये यूनिफॉर्म बिनिंग एक्चुअली इस डेटा के डिस्ट्रीब्यूशन से कोई मैचिंग है ही नहीं, like there is no relation. अब अगर आप क्वांटाइल्स यूज करने लगो बिनिंग के लिए तो इससे क्या फायदा होगा कि मान लो आपका डेटा का डिस्ट्रीब्यूशन ये है, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे हंड्रेड है, तो जहां पर डेटा कम है, जैसे यहाँ पर देखो अर्ली पार्ट्स में डेटा कम है और लेटर पार्ट्स में भी डेटा कम है, इसका मतलब ये हुआ कि 0 से 10 के बीच में वैल्यूज कम है और 80 से 100 के बीच में भी वैल्यूज कम है। सबसे ज्यादा वैल्यूज लेट्स से 40 से 60 के बीच में, लेट्स से। तो आप क्या करोगे कि जहाँ पर वैल्यूज कम है वहाँ पर आप बड़े-बड़े बिन्स बनाओगे, और जहाँ पे वैल्यूज बहुत डेंस है वहाँ पे आप छोटे-छोटे बिन्स बनाओगे, क्योंकि इसके अंदर ज्यादा नंबर ऑफ डेटा पॉइंट्स हैं। तो आप जब क्वांटाइल्स यूज कर रहे हो और क्वांटाइल्स को यूज करके जब आप बिनिंग कर रहे हो, तो आप एक्चुअली डेटा का जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको स्टडी करके एजुकेटेड डिसीजन मेकिंग कर रहे हो कि ये बिन्स क्या होने चाहिए। उससे क्या होगा, आप ज्यादा एक्यूरेटली डेटा को डिस्क्राइब कर पाओगे इन बिन्स के थ्रू, और फिर ये जो ट्रीज बनेंगे वो ज्यादा एक्यूरेट बनेंगे। तो बेसिकली फर्स्ट ऑफ ऑल हमने अप्रोक्सीमेट ट्री लर्निंग के थ्रू क्या किया, स्पीड अक्वायर किया, ठीक है। बट ये स्पीड अक्वायर करने में हमारा जो परफॉर्मेंस था, एज इन जो टेस्ट डेटा पे रिजल्ट था, वो घटने लग गया, because obviously exact greedy search से तो खराब ही होगा। तो उसी कमी को पूरा करने के लिए हम लोगों ने क्या किया, जो बिनिंग टेक्निक यूज की वो था वेटेड क्वांटाइल स्केच, जो डेटा के डिस्ट्रीब्यूशन के बेसिस पे बिन्स कहाँ पे होंगे वो डिसाइड करता है। और उसका बेनिफिट यही है कि आप इस तरीके से डेटा के हिसाब से जो बिन्स की रिक्वायरमेंट है वो आप क्रिएट कर सकते हो। अब I know this is like just the surface जो मैंने टच किया है, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे, but this is one very important aspect of XGBoost जो आपको ग्रेडियंट बूस्टिंग में नहीं मिलेगा। तो let's move on to the last machine learning based optimization, and that is tree pruning. So अगर आपने डिसीजन ट्रीज और रैंडम फॉरेस्ट और बैगिंग एंसेंबल टाइप के टॉपिक्स पढ़े होंगे तो आपको पता होगा ट्री प्रूनिंग क्या होता है। So tree pruning is basically a process जहाँ पर आप ट्रीज का जो डेप्थ है उसको कट शॉर्ट करते हो या ट्रिम करते हो, and the goal is to reduce the complexity of the tree which will in turn reduce overfitting. ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट बन जाता है, आ, पूरे के पूरे बूस्टिंग प्रोसेस का। दो तरह के प्रूनिंग को हम लोग यूज करते हैं। एक होता है पोस्ट प्रूनिंग, जहाँ पर आप एक बार पहले ट्री को पूरा ग्रो कर लेते हो और फिर बेस्ड ऑन डेटा आप डिसाइड करते हो कि कितना छोटा करना है। And the second one is pre pruning, जहाँ पर आप ट्री कंस्ट्रक्शन के प्रोसेस में ही डिसाइड करते हो कि ट्री कितना बड़ा होगा। The good part about XGBoost is कि XGBoost gives you a lot of options for pruning. So यहाँ पर आपके पास not only pre-pruning एंड पोस्ट प्रूनिंग से रिलेटेड बहुत सारे हाइपर पैरामीटर्स हैं, बट साथ ही साथ एक और गामा वैल्यू बोल करके एक हाइपर पैरामीटर है जिसको यूज करके आप ये डिसाइड कर सकते हो कि कोई नया ब्रांच बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए। नया ब्रांच तभी बनेगा जब लॉस में एक सिग्निफिकेंट रिडक्शन हो रहा है। तो ये सारी चीजें, इतनी फ्लेक्सिबिलिटी ट्री प्रूनिंग में जो XGBoost में है, ये वेनिला ग्रेडियंट बूस्टिंग में नहीं थी। तो ट्री प्रूनिंग को अगर आप इफेक्टिवली यूज करते हो या इंटरनली यूज होता है, तो फिर ऑब्वियसली जो परफॉर्मेंस होता है XGBoost का वो ज्यादातर डेटा सेट्स के ऊपर बहुत बढ़िया काम करता है। ठीक है, तो ये पाँच चीजें हमने डिस्कस की जो थोड़ी अलग हैं। इसके अलावा भी चीजें हैं XGBoost में, बट ये पाँच अलग चीजें हैं जो सिर्फ XGBoost में पाई जाती हैं। तो दैट्स वाई आई थॉट एक बार आपको इसके बारे में एक इंट्रोडक्शन दे देते हैं। बाकी हम लोग आगे के वीडियोस में इन सारी चीज़ों को डिटेल में भी कवर करेंगे। सो या गाइज, हमने काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया कि XGBoost में क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं जो उसे इतना इम्पोर्टेंट Machine Learning लाइब्रेरी बनाते हैं। अब अगर आपके दिमाग में ये बात है कि XGBoost is the only gradient boosting implementation जो बहुत तगड़ा है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स देता है डेटा सेट्स में, तो आप एक्चुअली गलत हो। देयर आर टू मोर इम्प्लीमेंटेशंस, शायद आपने उनका नाम भी सुना होगा। Uh, one of them is on your screen. Uh, this is from Microsoft Research, uh, और इसका नाम है Light GBM, Light Gradient Boosting Machine। और इसमें भी बहुत सारे features हैं, uh, जो XGBoost के कंपैरिजन में खड़े होते हैं। Uh, ये थोड़ा लाइट वेट है और इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कशन करेंगे इन डिटेल, बट अभी इस पॉइंट पे just wanted to show you कि ये भी एक इंपॉर्टेंट लाइब्रेरी है जिसको आप यूज कर सकते हो। कई बार इसके रिजल्ट्स XGBoost से कंपेरेबल होते हैं, कई बार XGBoost से बेटर भी होते हैं। This is like targeted for faster training speeds, low memory usage, sometimes better accuracy, and it also has the same features, parallel, distributed and GPU learning. ठीक है, and it is capable of handling large scale data. Similarly, एक और लाइब्रेरी है जिसका नाम शायद आपने फिर से सुना होगा, and that is CatBoost. CatBoost is a high performance open source library for gradient boosting on decision trees. और इसके सबसे इंपॉर्टेंट फीचर्स में से एक है कैटेगोरिकल फीचर्स का support, built in categorical features का सपोर्ट, जो हम अगेन आगे चल के पढ़ेंगे। बट इस पॉइंट पे बस आपके दिमाग में ये बात ना बैठ जाए कि बस XGBoost is the only library जिसने ग्रेडियंट बूस्टिंग को बहुत इंप्रूव किया, ऐसा नहीं है। There are two more libraries, in fact there are many more libraries, but ये तीनों जो हैं ये सबसे ज्यादा आपको सुनने में आएँगी। ठीक है, XGBoost, Light GBM, CatBoost. XGBoost अब हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं आगे के वीडियोस में।
और ग्रेजुअली हम लोग लाइट जीबीएम और कैट बूस्ट भी कवर करेंगे, ठीक है। सो या, uh, that's it for the video guys. I hope आपको ये इंट्रोडक्शन पसंद आया, काफ़ी डिटेल्ड था I know, but I am pretty sure आपने कुछ सीखा होगा और अब आप एक्साइटेड हो XGBoost को डिटेल में सीखने के लिए। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ डू सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।